गूड मॉर्निंग गाइज वेलकम बैक टू एन अधर व्लोग तो कैसे आप सब हाज लोग अंदर से नहीं बाहर से शुरू करूँ कि अंदर से कहीं नहीं कहीं अंधेरा आता है ना और फिर व्लोग कहीं नहीं कहीं स्टार्टिंग अच्छा भी ना लगता हो तो तो आज हम यहां से शुरू कर रहे हैं थोड़ा सा आके बाहर हो और मौसम तो आपको डेली दिखाते हैं और आपको कल और आज वाली क्लिप सेम ही लग रही होगे क्योंकि लग बग लग सेम ही मौसम है लेकिन ग्री आ गए है ना अमलब तब तो मैं व्लोग बनाता नहीं था जब थो इस पहले हैं और क्समों और क попробर नंढ चैननल कि लगे लिए लेकिन अतने ग्रूप की बाइख देनर और ऊतने ग्रूप पाता जल और य। अपडेट कुछ शारा दोस्तों की यह देख सकते हैं आप लोग यह हैं गेहूं की फसल और गेहूं को देखो अभी उतने दाने भी नहीं आए यह अगर उखाड लिया तो यह कच्छ है भई अभी यह देखो यह यह गया इसके अंदर कुछी नहीं मिलेगा आपको ऐसी फसल है तो अब काट भी रहें यहां से तो पकने वगयरा तो देंगे नहीं यहां से गाय को खिला लेंगे क्योंकि इसमें कहते हैं न दूद होता और उससे फिर दूद ज्यादा देगी ट्राई करना आप भी कभी क बनता है फिर मेरे को बताना में भी देखूंगा और बताओंगा फिर आपको गाई सिस्टम कुछ ऐसा है ना कि आप भी जाना है खाना वगएरा खाना और कालिज के लिए निकलना है एक्जाम तो वेंसे अपना दो बज़े से तीन बज़े तक होता है लेकिन मेरे को दस बढ़के तो बहुत कम आते हैं फिर उनको काल करके बढ़ाओ कि आजा काल जार उनके साथ थोड़ा बहुत डिसकस करके डिसकस्शन वाली वीडियो से शहीद आप लोग ने देखी होगी ठीक है और सच बताओं तो भाई मतलब जो पूरे सिमिश्टर में तुम प्रिपेर क करते हो ना वो इकोली लगता है मेरको उस टेम दिमाग बहुता है एक्टिव होता है तेजी से फरक करता है चीजे याद रहती है ऐसा मुझे लगता है वागी तो दिमाग भी अब थोड़ा सा क्या ही बताओं में चलो छोड़ो जार चेक करते हैं बनाए गर में खाना तो ख लिए और जैसे कि आप लोगों को पता है मेरा एक्जाम भी है एक्जाम के लिए बेस्ट आफ लॉक नीचे कमेंट सेक्शन में दीगे देना आइनो एक्जाम होने के बाद ही अब लोग आ रहा है बट बेस्ट आफ लग अगर आप लोग लिखोगे तो वहां जो पेपर है अब लेट नहों जाए इसलिए निकल पड़े हम अपने कालिज के लिए और कल दो मिनिट लेट होगे तो और गारी निकल गई थी तो आज वही दो मिन्ट ज़्यादा थेज से मलब की जल्दी आये है बस उतना ही फारक है इससे जयादा ना कभी था ना कभी है ना कभी होग होगा होगा कभी न दो होगा पता नहीं लेकन क्या होगा ठीक है यह देखो यार सेव पेड़ उस फटाफ़ पकरते हैं गाडी वर ना च्विर पर न चुट जाए तक हैं गाई रोड में और कर रहें गाडी का वेट की वेट के लावां कर भी क्या सकते हैं इदर से आएगी कि यह पहुंच गया बदरवा और अभी उपर उठाके वीडियो बनाने का मेरा मन नहीं है मन मन का ऐसा कोई की नहीं होता दोस्तों बस ऐसे हिमत ने बोलती पाकी चीज़े टैंपरेरी हो सकती है दोस्तों लेकर मेरे को जब भी टाइम लगता है जब भी मन करता है मैं मंदिर जाता हूं और वैंसे भी एक्जाम के दिन तो वह लोग आचे जीने कभी मंदिर आए भी ना हो और मैं तो वैंसे भी आता ही हूं दोस्तों देखो यार बरा समय जब आता है ना तब भगवान याद आते और वही उस समय आपके अपनी होते है तो जरूरी नहीं कि बुरे सम तो भाई जब तुम उसे सुख में भी याद करोगे तो तुम कभी दुबें दुखाने ही नहीं देंगे तो बस यही सपंड़ा है याद गया टेंपल दोस्तों कल भी कुछ ऐसा शार्ट था अपको यकिनों कि कल वाला जी डाला है यह दो को हाथ में असे रख रहा हूं इसलिए दोस्तों हभी मंदर से होके आ गया होगे बागवान से यह कभी नहीं मांगता कि बिना पढ़े पास कर दो मैं यह कहता हूँ कि बरको उतना पढ़ाओ कि पास हो सकूँ बस यह वाली चीज़ है कि नसे मांगो, देखो यह चीज होती है नो दोस्तों की कोई-क Holz आपको एक बार पढ़के याद हो जाती है और काई या पचास बार पढ़ लो, आपको तब भी याद नहीं होती है तो यही है कि वह शक्ति होती है कि भाई वह आपको इतनी मावर इतनी अब क्या भूलो मेरे पास शब्द नहीं है तो बस समझ जाओ यार कि भगवान से मांगो सब मिलेगा तो चलते हैं अपने कॉलेज में और देखते हैं क्या बनता है दयान नहीं दिया वह वाली क्लिफि pod twins आप कुछ आप सभी को अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो प्लीजर वीडियो को लाइक शिर सब्सक्काइब कर देना बागी विल्टाव नाक्स ब्लोक में तब तक लिए जय हिंद वन्ने मातरम